आज की हमारी हाट बेव स्रिज का नाम है छुपीर उस्तम बेव स्रिज में सिखा का पती दमन उसके लिए पैटी लाता है और बोलता है कि यार तुमने कितनी बेकार डिजाइन मंगवाई हो मुझे तो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है सिखा बोलती है कि जब मैं पहनूंगी तब बताना उसके बाद सिखा वही सब पहन के आती है और अपने पती के साथ रोमांटिक हो जाती है लेकिन दमन को उसके साथ उतना मजा नहीं आता है दूसरे दिन सीखा बोलती है कि आपका क्रेडिट कार्ड आ गया है क्या मुझे ना बहुत सारा समाल लेना था दमन जुट बोलता है कि क्रेडिट कार्ड नहीं आया है दमन को घर से बाहर जाते हैं सीखा बुर्खा पहन के घर से बाहर निकलती है तबी उसका पती वापस सिडियों पर आ जाता है और सीखा को बोलता है कि आपके पैरों के नीचे मेरा क्रेडिट कार्ड गीरा हुआ है वह कार्ड लेके नीचे आता है और गार्ड से बोलता है क्या हाल है भाई गार्ड बोलता है बनिया है आप सुनाइए दमन बोलता है कि आपसे तो कुछ भी छुपा हुआ नहीं है गार्ड उसे बोलता है कि तू किसी के साथा फेयर कर ले या जस के पास जा वह तुझे सब सिखा देगा जस अपनी वाइप मेगा के साथ कुछ मैंने पहले ही यहां पे आया है वह दिन बार घर पे ही रहता है और जस की वाइप मेगा अपनी जौब पे जाती है जस ने सिखा को पटा लिया है सिखा अपने पती के जौब पे जाने के बाद बुर्खा पहन के जस के पास ही जाती है और उसके साथ मज़े करती है बिना चेहरा दिखाए अगले दिन सिखा का पती जस के पास जाता है और सिखा को बुर्खे में देखे बोलता है कि यह अपकी वाइफ है क्या जस बोलता है नहीं यह तो मेरी गल्फरेंड है दामन जस से कहता है कि गार्ड ने बोला था कि आप मेरी हिल्फ कर दोगे जस बोलता है कि हाँ भाई मैं समझ गया तुम ना बाहर किसी पे ट्राइ करो तुम्हारा काम हो जाएगा सीखा ये सब बाते सुनके अपने पती पे मन ही मन गुस्सा होती है और उसके जाने के बाद वा जैसे बोलती है कि ऐसे ही किसी को अपने घर के अंदर नहीं बोलते हैं उसके बाद दोनों अपना अधूरा काम पूरा करते हैं दामन मेगा पे ट्राइ मारता है वह उसे बोलता है कि हम दोनों एक ही टाइम पे जाते हैं तो क्यों ना साथ में चले लेकिन मेगा उसे भाव नहीं देती है दूसरे दिन मेगा उसे बोलती है कि गाड़ी में एक साथ चलते हैं पैसे आधा आधा दे देंगे दमन बोलता है कि पैसे तो सारा मैं ही दे दूँगा उसका कोई दिकत नहीं है गारी आता है तो दोनों साथ में जाते हैं और दोनों में थोड़ी बहुत बाते भी होती है इस बार सीखा जैसे पैसे मांगती है समाल लेने के लिए लेकिन जस बोलता है कि यार मैं कहां से दूँगा पैसे मैं तो कोई काम भी नहीं करता हूँ सीखा बोलती है कि पैसे नहीं दोगे तो मैं तुमसे मिलने भी नहीं आओंगी जस पैसे की जुगाल करने के लिए गार्ड से बोलता है गार्ड बोलता है कि देखता हूँ मैं दमन मेगा को साड़ी गिफ्ट करता है और उसे नमबर मांगता है तो वह मना कर देती है गार्ड दमन से बोलता है कि ये तेरे से नहीं पटेगी कहीं और ट्राइकर दमन बोलता है कि मेरा तो कहीं भी बात नहीं बनता है गार्ड उसे बोलता है कि तू पैसे खर्च करेगा तो मैं तेरा इंतिजाम कर दूँगा जैसे रात में गार्ड के पास जाता है तो गार्ड उसे बोलता है कि दमन किसी दुसरे के वाइप के साथ वो सब करना चाहता है और इसके लिए वाँ पैसे भी देगा जस बोलता है कि पैसे देकर तो वह किसी के साथ भी कर सकता है लेकिन गार्ट प्लान बनाता है दमन को उसकी वाट सीका के साथ ही वो सब कराने का और वह जस से बोलता है कि मुझे भी इसमें 20% चाहिए